पुश्पा दर राइज देखने के बाद अलू अर्जुन का स्वैक देश भर की ओडियन्स के सर चड़ कर बोल रहा है। तेलुगू फिल्म इंडस्ट्री की इस शांदार फिल्म से मेकर्स को धमाकेदार बिजनेस की उमीद तो थी। मगर हिंदी दर्शकों में पुश्पा का टशन इतना जोरदार चलेगा इसकी उमीद उन्हें भी नहीं थी। अब सीक्वल पुश्पा दरुल को और भी ज्यादा जोरदार बनाने के लिए मेकर्स कोई कसर बाकी नहीं छोड़ना चाहते। कुछ दिन पहले ही खबर आई थी कि पुश्पा टू में दमदार अक्टर विजय से तुपती एक महत्वपून किरदार निभाने वाले हैं। फिल्म की कास्ट में अलू अर्जुन के साथ फाहाद फाजिल और रश्मिका मंदाना पहले से हैं। रिपोर्ट्स में सामने आया था कि अलू अर्जुन की इस दमदार सीक्वल का बजट 350 करोर रुपे होने वाला है। मगर अब फिल्म के प्रोडूसर्स में से एक वायरवी शंकर ने कहा है कि पुश्पा टू का बजट इससे भी ज्यादा होने वाला है। शंकर ने कहा कि हम साउथ इंडिया से बाहर फिल्म की काम्याबी से यकीनन बहुत हैरान थे। हमें नहीं पता था कि ये इतनी बड़ी होगी क्योंकि हमने प्रोमोशन पर ज्यादा समय नहीं खर्च किया था। आगे उन्होंने अंदाजा लगाया कि पुश्पा टू के लिए 500 करोड रुपे की जरूरत पड़ेगी। बताया जा रहा है कि पुश्पा टू के प्रोमोशन का बजट 5 गुनब और सकता है जिस पर 50 करोड रुपे तक का खर्चा सकता है। इस बार वो देश के हर हिस्से में लगभग 2 महीने तक जोरदार तरीके से फिल्म प्रोमोट करना चाहते हैं। रिलीज डेट की तरफ इशारा करते हुए उन्होंने बताया कि वो अगस्त 2023 तक फिल्म को रिलीज कर देना चाहते हैं। पहले आई रिपोर्ट्स के हिसाब से फिल्म को दिसमबर 2022 तक रिलीज करने का प्लान किया गया था। मगर अब लगता है पुश्पा के फैंस को लंबा इंतजार करना होगा।